Hello students, welcome to Step Up Academy. मैं अंजलि सिंह कुशवाहा और मैं हूं आपकी बायोलॉजी ट्यूटर। आज ये वीडियो उन सभी स्टूडेंट्स के लिए है जो क्लास 11 से क्लास 12 में आ रहे हैं और इस वीडियो में आज हम करने वाले हैं क्लास 12 के biology syllabus का ओवरव्यू। चलिए स्टार्ट करते हैं। क्लास 12 में यूनिट 6 होगी रिप्रोडक्शन। मन में क्वेश्चन नहीं आया कि यूनिट 1 से लेके यूनिट 5 कहाँ चली गई? तो बेटा यूनिट 1 से लेके यूनिट 5 तक आप पढ़ चुके हैं क्लास 11 की बायोलॉजी में। क्लास 12 की बायोलॉजी में इंक्लूड होगा यूनिट 6 से और यूनिट 6 होगी रिप्रोडक्शन, जिसमें चैप्टर 1 होगा sexual reproduction in flowering plants. अब सेक्सुअल रिप्रोडक्शन से आप क्या समझते हैं, रिप्रोडक्शन क्या होता है? रिप्रोडक्शन दो टाइप का होता है, सेक्सुअल, एसेक्सुअल। सेक्सुअल रिप्रोडक्शन में कितने फेजेस होते हैं, pre fertilization, fertilization, post fertilization. इन हेडिंग्स में आप इस चैप्टर को पढ़ेंगे। नेक्स्ट चैप्टर, चैप्टर 2 होगा ह्यूमन रिप्रोडक्शन। सेम जैसे ही आप फ्लावरिंग प्लांट्स में सेक्सुअल रिप्रोडक्शन को 3 फेजेस में पढ़ेंगे, वैसे ही आप ह्यूमन रिप्रोडक्शन को भी 3 फेजेस में पढ़ेंगे, pre fertilization, fertilization and post fertilization. Next chapter होगा रिप्रोडक्टिव हेल्थ। चैप्टर 3 होगा रिप्रोडक्टिव हेल्थ। अब रिप्रोडक्टिव हेल्थ में आप पढ़ेंगे क्या? जब आपको चैप्टर 3 में ह्यूमन रिप्रोडक्शन पढ़ा दिया जाएगा तो there are certain preventive measures for contraception and etcetera etcetera. वो चीज़ें कैसे रिप्रोडक्टिव हेल्थ को मेंटेन किया जाए, वो चीज़ें इंक्लूड होंगी रिप्रोडक्टिव हेल्थ चैप्टर में। नेक्स्ट यूनिट जो होगी वो होगी जेनेटिक्स एंड इवोल्यूशन, और इसमें जो चैप्टर 4 होगा वो होगा principle of inheritance and variation. इस चैप्टर में आप सीखेंगे एवरीथिंग अबाउट मेंडल। तो मेन जो इस थीम होगी इस चैप्टर की वो होगी मेंडलिज्म, कि कैसे क्या कैरेक्टर ट्रांसफर होते हैं, what is dominant character, what are recessive character, etcetera etcetera. Next chapter in the same unit होगा chapter number 5, molecular basis of inheritance. अब आप मॉलिक्यूलर बेसिस ऑफ इनहेरिटेंस से क्या समझेंगे कि क्या चीज़ है जो आपके पेरेंट्स से आपकी बॉडी में ट्रांसफर हुई है, दैट इज डीएनए। कैसे वो ट्रांसफर हुआ है, कैसे डीएनए से डीएनए बनता है, डीएनए से आरएनए बनता है एंड आरएनए से प्रोटीन बनता है, वो सब कुछ आप जानेंगे chapter number 5 molecular basis of inheritance. Same unit में अगला चैप्टर होगा चैप्टर 6 इवोल्यूशन। क्या सीखेंगे आप इवोल्यूशन में? कैसे विद टाइम ड्यूरेशन आपकी बॉडी में इतने सारे चेंजेस आ गए हैं, वो सारा चीजें इंक्लूडेड होंगी चैप्टर नंबर 6 इवोल्यूशन में। अगली यूनिट होगी यूनिट 8, जिसका नाम है बायोलॉजी इन ह्यूमन वेलफेयर। तो हम क्या समझते हैं ह्यूमन वेलफेयर से? वो बायोलॉजी पढ़ने की बारी आ गई है जो अब हमारे काम की है। तो हमारे काम की बायोलॉजी में चैप्टर 7 होगा human health and disease. Obvious सी बात है, अगर आप आगे जाके डॉक्टर बनने वाले हैं तो आप डॉक्टर बन के करेंगे क्या? कोई बीमार पेशेंट आपके पास आएगा, आप उसको मेडिसिन देके उसे ठीक करेंगे। तो मतलब आपको आइडिया होना चाहिए हेल्थ एंड डिजीज के बारे में। तो this is the introductory part of health and disease. Okay, next chapter जो होगा वो होगा माइक्रोब्स इन ह्यूमन वेलफेयर। आप सीखेंगे कि कौन-कौन से माइक्रोब्स हैं जो हमारी डेली लाइफ में हमको बहुत सारे हेल्प करते हैं। जैसे बहुत ही बेसिक एग्जांपल अगर मैं दूं तो दूध से दही जमाना, लैक्टोबैसिलस आपकी बहुत ज़्यादा हेल्प करता है। इस तरीके से कई सारे बैक्टीरिया के बारे में आप इसमें सीखेंगे। For making, uh, for making fermented beer, wine and next thing for making medicines and enzymes and many more things. अगली यूनिट जो होगी वो होगी बायोटेक्नोलॉजी। बायोटेक्नोलॉजी में चैप्टर 9 होगा बायोटेक्नोलॉजी प्रिंसिपल एंड प्रोसेसेस। अब क्या समझे हम बायो एंड टेक्नोलॉजी? तो bio means life and technology is something to do technical with life. तो हम क्या करने वाले हैं, हम इसमें हम इसमें छेड़छाड़ करने वाले हैं विद ह्यूमन जीनोम। ओके, हम डीएनए में चेंजेस लाएंगे। हम डीएनए में क्यों चेंजेस लाएंगे? ताकि हमारा डिजायर्ड प्रोडक्ट बने। हमें वैक्सीन बनानी थी कोविड की, तो हमने किसी बैक्टीरिया के अंदर वो चेंजेस करे जो हमारे रिक्वायर्ड थे और फिर हमने बना ली कोविड की वैक्सीन। तो आप इस चैप्टर में सीखेंगे कैसे वो सारी चीज़ें करी जाती हैं। नेक्स्ट चैप्टर होगा बायोटेक्नोलॉजी एंड इट्स एप्लीकेशन। जो बायोटेक्नोलॉजी आपने प्रीवियस चैप्टर में सीख ली, अब उसके एक्चुअल लाइफ में एप्लीकेशंस क्या हैं, कहाँ कहाँ वो चीज़ें हमारी लाइफ में काम आती हैं। लास्ट यूनिट होगी इकोलॉजी, और इकोलॉजी में जो चैप्टर नंबर 11 होगा वो होगा ऑर्गेनिज्म एंड पॉपुलेशन। अब ये यूनिट यहाँ पे क्यों इंक्लूड करी गई है? क्योंकि organism and population as a group क्या-क्या चीज़ें उनको अफेक्ट कर रही हैं, biotic factors, abiotic factors and several other factors. Next chapter in the same unit होगा इकोसिस्टम। तो क्या समझते हैं आप इकोसिस्टम से, क्या-क्या चीज़ों ने मिलकर इकोसिस्टम बनाया है, what are the producers, what are the consumers, primary consumer, secondary consumer, tertiary consumers and etcetera. Last chapter होगा क्लास ट्वेल्थ का चैप्टर नंबर 13, जिसका नाम होगा बायोडाइवर्सिटी एंड कंजर्वेशन। अब आपने बायोडाइवर्सिटी बहुत बार पढ़ा है, इस चैप्टर में हम सीखेंगे कि उसका कंजर्वेशन क्यों ज़रूरी है। अभी आप अभी तक थोड़ा-थोड़ा इंट्रोडक्टरी पार्ट आप अभी क्लास ट्वेल्थ तक पढ़ते आए हैं, बट यहाँ पे इस चैप्टर के बहुत ज़्यादा ब्रॉडर एस्पेक्ट सीखेंगे आप। तो ये था पूरी क्लास ट्वेल्थ का ओवरव्यू। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को करिएगा लाइक और चैनल को करिएगा सब्सक्राइब। आने वाली वीडियो में मैं स्टार्ट करूंगी क्लास ट्वेल्थ के chapter 1, that is sexual reproduction in flowering plant. Thank you.